वेल्कम बेक टू विकास लाइफ एश्टेल आज हम बात करेंगा अल न्यू हैच बैक के बारे में मारतिय सुचकी L2K10 थर्ड जनरेशन मोडल अपी यह देख रहे हैं जो मिलते हैं आपको सिंगल इंजिन आप्शन के साथ में प्राइस शुरू होते है 4,43,000 रुपीज से टॉप मोडल की कीमत है 6,62,000 रुपीज VXI और VXI Plus में Automatic AMT Gearbox का Option मिलेगा CNG के लिए भी दो वेरेंट है LXIS, VXIS CNG में कंपनी मालच क्रेम करती है 33.85 किलोमीटर प्रती लीटर का पैट्रोल में कंपनी मालच क्रेम करती है 24.39 किलोमीटर प्रती लीटर प्रीविज जनरेशन अल्टो केटन से अगर कंपेर करें तो लेंथ आपको 15 mm ज्यादा मिलेगी हाइड भी आपको 45 mm ज्यादा मिलेगी एंड वील बेस भी आपको 20 mm ज्यादा मिलेगा नॉमबर 2000 में लॉंच हुई थी सबसे पहले मारती सुचकी अल्टो और इसका सेकेंड जनरेशन मॉडल लॉंच हुआ था 2012 में थर्ड जनरेशन मॉडल जो लॉंच हुआ है 2022 में मानेसर हर्यारा में इसकी असेंबली होती है आईए बात करते हैं फ्रंट प्रोफाइल की यहां मिलेगा आपको हनी कॉम ग्रिल मैट ब्लैक फिनिश में यह ग्रिल मिलेगी आपको स्टेंडर चाहे आप बेस मॉडल ने या टॉप मॉडल बीचे मिलेगा आपको सुचकी का लोगो मल्टी रिफ्रेक्टर हेल्डेंस मिलेंगे टर्न इंडिकेटर के साथ में सिंगल टोर्न फ्रंट बंपर मिलता है आपको सिंगल वाशर मिलता है आपको दो सिंगल ब्लेड वाइपर के साथ में यहां मिलेगा आपको रूफ एंटीना A-pillar मिलता आपको body color में Black O-RVM मिलेंगे आपको top model में भी Fender पे मिलेगा आपको turn indicator Length मिलेगी आपको 3530 mm Width मिलेगी 1490 mm Hide मिलेगी 1520 mm Wheelbase मिलेगा 2380 mm Turning radius मिलता आपको 4.5 meter And curve weight depend करेगा variant to variant यहां मिलेगा आपको black steel wheels Silver wheel cover के साथ में Alloy wheel आप accessories में लगवा सकते हैं Tire profile मिलेगा आपको 145 by 80 R13 Front में disc and rear में आपको drum brakes मिलेंगे B and C pillar outside door handles मिलेंगे आपको body colors में Integrated rear spoiler मिलेगा High modest top lamp के साथ में यहां मिलेगा आपको rear combination lamps Turn indicator के साथ में बीच में मिलेगा आपको सुचकी का logo Left hand side में मिलेगा आपको L2K10 की badging Signal tone में मिलता है आपको इसका rear bumper Exhaust tail pipe यहां मिलेगा आपको दो reverse parking sensor Rear defogger, wiper washer का features आपको नहीं मिलेगा किसी भी variant में Warranty की बात करें तो 2 year 40,000 km की warranty मिलेगी इसको आप extend भी करवा सकते हैं 5 years के लिए Safety features में मिलेगा आपको dual front airbag ABS VDBD, reverse parking sensor, collapsible steering column Front seat belt, pretension and force limiter के साथ में Seat belt reminder with buzzer Speed sensing auto door lock Impact sensing auto door unlock Center door locking with remote entry system Key fob में मिलेगा आपको lock unlock का option आईए boot open करके देखते हैं Electromagnetic button का option नहीं मिलेगा Key key through आपको boot open करना पड़ेगा यहां मिलेगा आपको 214 liter का boot space Renokid में मिलता आपको 279 liters का Rear partial tray का भी features मिल जाता है आपको इधर Lagage होगी या lagage lamb का features आपको नहीं मिलता यहां मिलेगा आपको steer spare wheels 13 inch में ही मिलेगा आपको spare tires आईए boot close करते हैं अगर आपको और जादा space चाहिए तो आप second row seats को fold भी कर सकते हैं 60-40 split folding second row seats का features आपको नहीं मिलता Second generation L2K10 discontinue हो गई थी 2020 में उसी को replace किया था एस्प्रेसो गाड़ी ने सुचकी के hard tech platform पे बनती ही all new L2K10 जिस पे एस्प्रेसो भी बनती है आईए rear का passenger side door खोल के देखते हैं यहां मिलेगा आपको single tone में door paddings dark grey color में door paddings मिलेगी power window का features नहीं मिलता आपको rear section में door mounted armrest hard plastic के साथ में मिलेगा set a silver inside door handle और ऐसे दिखता है इसका interior fabric seat of fosterie मिलेगी आपको यहां मिलेगा आपको fix head rest ELR seatbelts मिलेगी आपको rear section में कुछ इतना hump मिलता है आपको rear section में utility space यहां मिलेगा आपको grab handle और ऐसे दिखता है इसका all new interior all black interior theme मिलती है आपको silver accent के साथ में three spoke steering wheel मिलेगी आईए driver side door खोल के देखते हैं silver accent के साथ मिलेगा आपको inside door handle यहाई speaker का placement bottle holder, coffee space, door mounted armrest मिलेगा आपको hard plastic में ORBM को आप manually adjust कर पाएंगे यहां मिलेगा आपको tire pressure information यहां मिलेगा आपको dual tone finish के साथ fabric seat of fostering fix head rest मिलेगे आपको आगे हो पीछे three spoke power steering wheel मिलता है आपको यहां मिलेगा आपको circular shape पे AC vents silver accent के साथ में यहां मिलेगा आपको light के controls bonnet खुलने के levers यहां मिलेगा आपको pedals आईए diver seat से बैठके देखते हैं यहां मिलेगा आपको manual hand brake यहां मिलेगा आपको five speed manual transmission five speed amt gear box का भी option है यहां मिलेगा आपको two glass holder आगे मिलेगा काफी space 12 volt का port, USB port यहां मिलेगा आपको single zone common fan speed control manual AC अजार light का button यहां मिलेगा आपको touch screen unit जो आपको lower variant में नहीं मिलेगा यहां मिलेगा आपको two easy vents glove box में काफी space passenger side sun visor grab handle reading lights driver side sun visor voice command का features पिलता है आपको top model के साथ में यहां मिलेगा आपको 1.0 liter K10 dual jet dual VVT 3 cylinder BS6 petrol engine जो power produce करेगा 66 BHP की और जनेरेट करेगा 88 Nm का अभी आप इसका solid white color देख रहे है metallic silky silver metallic granite gray metallic sizzling red metallic speedy blue pearl metallic earth gold color का भी option है आपको Elto K10 कैसी लगी please comment में जरू बताएगा चैनल पने है तो प्रीचैनल को subscribe करें वीडियो को like करें मिलते हैं आप से next वीडियो में किसी नए topic के साथ में तब तक के लिए बाई बाई